हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। BPSC BIHAR TEACHER की सबसे बड़ी खबर यह है कि आप किसी भी राज्य के निवासी हो, सिर्फ भारतीय नागरिक होना ज़रूरी है, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। लगभग लगभग एक लाख सत्तर हज़ार वैकेंसी जो है आई हुई है, जिसमें प्राइमरी टीचर की अगर बात की जाए पीआरटी की, तो अस्सी हज़ार पद के लिए आप अपने आप को एलिजिबल पाते हो। अस्सी हज़ार is I mean is a huge vacancy. तो इस बारे में बात करेंगे। और देखिए, ये जो थंबनेल में मैंने लिख रखा है कि ये पांच काम कर लो वरना पछताना पड़ेगा, ये डेफिनेटली सही बातें हैं। सिर्फ आपको हवा हवाई में ये बातें नहीं लिख दी गई, क्लिकबेट तो बिल्कुल भी नहीं है। दूसरे राज्य के स्टूडेंट के पर्पस और उनके सहूलियत के लिए इस वीडियो को बनाया गया है। सिंस आगे बढ़ें और बिहार टीचर के बारे में आपको सारी जानकारी दें, उससे पहले मैं दो क्वेश्चन आप लोगों से पूछना चाहूँगा। पहला क्वेश्चन है x to the power zero की वैल्यू क्या होती है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपको बताना है नालंदा विश्वविद्यालय जो कि बिहार में स्थित है, इसे किसके द्वारा तोड़ा गया था। नीचे कमेंट करके दोनों सवालों का जवाब आप लोग दीजिएगा। तो चलिए, नीतीश कुमार ने फाइनली जो है प्रधानमंत्री बनने की ख्वाहिश की है और पूरे अलग-अलग राज्य के निवासियों के लिए, अलग-अलग स्टूडेंट के लिए जो है दरवाजे बिहार के खोल दिए हैं कि आप आइए और यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जो पांच इंपॉर्टेंट बातें हैं उसके बारे में बताएंगे। सबसे पहली जो जानकारी है, सबसे पहले आप यहाँ से देख लो, ये रहा, ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है जहाँ पे उन्होंने कह दिया है कि भारत का नागरिक हो माना जाएगा और बिहार राज्य का जो अस्थायी निवासी है इसे हटा दिया गया है। पद, अ, प्रतिस्थापित करना यानी कि हटा देना होता है, यानी कि सिर्फ भारत का नागरिक होना काफ़ी होगा। ठीक है, अब देखिए मैं दो तीन चीज़ें आपको क्लियर करके बता देता हूं जो आपके डाउट्स हैं और फॉर्म भरते समय आपको दिक्कत में लाएंगे। पहली बात है कि आपको जो डॉक्यूमेंटेशन है उसकी पीडीएफ अपलोड करनी पड़ेगी, तो पीडीएफ अच्छे क्वालिटी का बना लें तभी साइबर कैफे जाएं। मैं आपको बता देता हूं, अगर आप पीडीएफ बनाने नहीं जानते हो तो आप साइबर कैफे जाइए और वहाँ से आप पीडीएफ बनवा लीजिएगा। कौन-कौन से मार्कशीट आपको लेकर जाने हैं, सबसे पहले बीएड का मार्कशीट आपको लेकर जाना है, ग्रेजुएशन का और टेंथ का। जी हाँ, अ, आपने जो टेंथ कर रखी है उसका सर्टिफिकेट का जो है आपको पीडीएफ यहाँ पे अपलोड करना होगा। तीसरी बात, आपको अपना रेसिडेंशियल प्रूफ जो है वो चाहिए होगा, चाहे आप किसी भी राज्य के हो, रेसिडेंशियल प्रूफ तो आपको चाहिए ही होगा। इसके अलावा आधार कार्ड की पीडीएफ आपको अपलोड करनी होगी। तो इन चीज़ों को डाउनलोड कर लीजिएगा। सीटेट का मार्कशीट, सर्टिफिकेट जो भी है वो ज़रूर आप डाउनलोड कर लें। अब देखिए जो इम्पोर्टेंट बातें हैं, ये तो डॉक्यूमेंटेशन की बात मैंने आपके साथ साझा करी। दूसरी बात क्या है वो आप जान लें कि अपने सारे जो भी परसेंटेज है उसे अच्छे से लिख लें, क्योंकि वहाँ जब आप कैफ़े में जाओगे तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। बहुत सारे कमेंट में ये पूछा जा रहा था, ईमेल आईडी में ये पूछा जा रहा था कि क्या हम six to eight, eight to ten यानी कि टीजीटी पीजीटी के लिए भी एलिजिबल हैं, वहाँ पे और भी वैकेंसी जो आई है छप्पन हज़ार साठ हज़ार के करीब आई हुई है, तो क्या अदर स्टेट वाले उससे अप्लाई कर सकते हैं? तो देखिए बिहार में ना एक टैट परीक्षा ली गई थी जिसे एस टेट कहा जाता है, और एस टेट के लिए जो है टीजीटी और पीजीटी टीचर पात्रता, जैसे आप सी टेट की परीक्षा देते हो तो पेपर टू वाले टीजीटी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, लेकिन बिहार में ना अलग से परीक्षा ली गई है एस टेट की। अगर आपने एस टेट पास कर रखा है तभी आप टीजीटी और पीजीटी के लिए अपने आप को एलिजिबल पाते हो। बाय the way कोई डाउट रहता हो ना तो नीचे कमेंट करके आप जरूर पूछिएगा, तो आपके सवाल के जवाब मैं देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अब देखिए एक और बात आती है कि चलिए ठीक है, टीजीटी और पीजीटी में जिन्होंने एस टेट का एग्जाम दिया था वो अप्लाई कर पाएंगे। अब पीआरटी के लिए जो है अप्लाई करने वाले के लिए एक बात याद रखिएगा, आप बिहार के नागरिक हो, आई I mean mean, अगर आप वहाँ से ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, यानी कि बिहार के निवासी हो, तभी आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जिन लोगों ने 82 मार्क्स ला रखे हैं सी टेट में और वो सोच रहे हैं कि यहाँ पे मैं अप्लाई कर पाऊँगा, तो देखिए आपके उम्मीदों पर पानी फिरने वाला है। याद रखिएगा, आपके उम्मीदों पे पानी फिरने वाला है, आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। आपको कम से कम 90 जो है स्कोर करना होगा, 60% जो होता है वो अगर आप लाते हो तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। एक और बात देखिए, सिंस बीपीएससी ने ये अलाउ कर दिया है कि जो एग्ज़ाम होने वाले हैं जुलाई अगस्त में, जो भी होगा अगस्त में एग्ज़ाम हो जाएगा आपका सी टेट का, तो आप ना सी टेट जो अपीयर हैं, जिनका बीएड नहीं हुआ है, सी टेट हो गया है, सारे अपीयरिंग कैंडिडेट जिनका एग्ज़ाम अगस्त में होने वाला है वो लोग भी बीपीएससी के एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, नौकरी पा सकते हैं। ये इन्फॉर्मेटिव चीज़ें थी, मैंने आपके साथ साझा करी ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। बाय the way इसकी क्लासेस अब आपको रेगुलरली मिलेगी और कल ही आपको जो है करंट अफेयर्स की क्लास मिल जाएगी। बाय the way इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि उनको सही और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिल पाए। अपने भाइयों बहनों तक इसे ज़रूर शेयर करें, दोस्तों तक शेयर करें, साझा करें। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन नहीं दबाया है तो दबाकर इसे अपने दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप में फॉरवर्ड जरूर कीजिएगा। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। Have a good day.